अस्वान में बिजवान चीमा, वेलकम बैक बिंदर वीडियो आफ केपिल समार्ट सिटी आज की इस वीडियो में आपको ओवर्सी जेंट्रल सेक्टर A के वाले से इस एक्स्प्लें करूँ का इस में इसमें डेवल्लप्मेंट का स्टेटस क्या है as of 1st week of July 2023 इस वीडियो में आपको sector A में जो plots के development हो रही है, specifically residential inventory of 12 Marla, 10 Marla and 1 कनाल और कुछ 2 कनाल के plots भी है, उसका explain करूँगा, उसके साथ साथ जो commercial civic center है, जो sector A में develop हो रहा है, उसका भी explain करूँगा, प्लस उसके साथ साथ जो neighboring areas हैं, वहां पे जो activities हो रही है, specifically के sector A एक ऐसा sector है, जो जो एक junction point है, जहां पे 400 foot road, 300 foot road, 180 foot road, और 4thi side पे motorway, आपकी point पे जाके मिलती है, उस point का नाम है sector A, इस sector A की इसलिए भी हमियत ज्यादा है, क्योंग इस से आगे जो है, जो capital smartly के सबसे flagship project होगा, Silicon Valley, जिसमें future में जाके आपको तकरीबन धाई लाग क्या सपास, ऐसे offices जिनको रेंटल बेस पे दिया जाएगा, यहने के society construct करेगी, company construct करेगी, और बाद में वीकली, डेली या मंतली बेस पे रेंट आउट किया जाएगा, तो इसलिहासे भी इसकी काफी ज़्यादा value बनती है, बैकसाइड पे जाब को रिंग रोड नजर आ रहा है, रिंग प्लॉट्स की बात करें, तो वहां पे 4 मरला और 8 मरला के कमर्शल प्लॉट्स है, जो 8 मरला कमर्शल प्लॉट्स हैं, वो facing ring road है, यह road 4 है, commercial road 4 और इसकी जो width बनती है, वो commercial road 2 पी है, और इसकी width बनती है, 40 feet, plus जो parking space में लाके 56th street की road बनती है, 58 feet की road बनती है, in total, अगर हम ब 12 मरला के plot है, residential, right now जो आप screen पर footage देख रहे हैं, यह street number 2 और 3 की footage है, जिससे आपको idea मिल रहा होगा, कि जो drainage की pipeline है, जो underground drainage हो नहीं है, हर घर के नीचे, उसकी जो pipeline है, उसकी जो society ने काम मकमल कर लिया है, और कुछ areas ऐसी है, जहां पर drainage काम अभी तक रहता है, second is, कि इस block की ज street का, वो आपको layout plan समझा रहा होगा, इसके बाद यहां पर stoning होती है, फिर compaction होती है, and then asphalt, तो यह अगले आपको 2-3 महीने के तुरान यह जो block है, मकमल आपको ready मिलेगा, बाद में जो final चीज रह जाएगी, वो underground, जो electricity और इसका काम है, वो साथ-साथ, यानि कि जब road carpeting होग है, वो अभी तक pending है, यह मैं बात कर रहा हूँ specifically, street 1, street 2, street 3, street 4, and street 5 की, and उससे आके जो linear park road है, 50 feet wide, उसकी बात कर रहा हूँ, अब right now, जो footage है, आरवन रोड पे, यह बिलकुल facing, commercial और इसकी back side पे, अगर आप horizontally देखें, तो यह सारी street जो है, lane 3 के साथ आता है, तो यह overall होग आपको जो कुछ open area नजर आ रहा है, जहां पर कुछ browning यह, कुछ आपको गाड़ियों को जरती हो नजर आ रही है, यह सारा M2 motorway का area है, याद रहे कि A block जो है, कि सारे जमीन लेवल थी, इसमें as such cutting वाला काम और filling वाला काम नहीं था, A block और B block का junction है, जो divide होता है, A और B block, वहां पर कुछ filling गया, और वहां पर society एक bridge भी मना रही है, जो आपका center में linear park road होगा, उसके उपर bridge बनेगा, first of all मैं आपको थोड़ सा ring road explain करता हूँ, क्योंकि इस ring road की बहुत ज़्यादा एहमियत है, इसलिए भी कि ring road जो है, वो basically connect करता है, जितने भी sectors है, और से central को, sector A से लेके doctor and clave तक, वो connect करता है आपको interchange से, उसके साथ बाकी silicon valley को connect करता है, doctor and clave के साथ, यह interchange के साथ, और silicon valley के सबाद जो central 2 है, यह central की extension कह लें, जहाँ पर sector J है, sector K है, different sectors है, जहाँ पर specifically, हारुनी पाक और से central के cuttings हैं, साढ़े तीन मरला वाली, वो भी इसी road के थुरू connect करत और linear park road के left और right side पे, दोनों side पे जो road है, उस road के 50 बंती है, 50 feet और center में, पहला plot जो है, linear park पे साथे 6 कनाल का, वो moss का plot है, फिर साथे 5 कनाल का plot है, 5.04 कनाल का plot है, जो मस्जिद mini market का plot है, then 17 कनाल की parking है, then 5 कनाल का junior school है, फिर 6 कनाल का higher college है, फिर आगे linear park की continue करता है, till the end, उस मस्जिद mini market मिलती है, sector B और C के दरम्यान में, और उस यागे so far and son, यही package आगे continue करता है, यही method आगे continue करता है, अब right now linear park में जो पहले plot पे आपको डिगनी नजर आ रही है, जहां पे आपको कुछ नीचे basement पे raft डलती हूँ नजर आ रही है, इस plot के, जो यह वहला specific plot है, यह plot reserve है, मस्जिद का plot है, जिसका size बनता है, आपका 6 कनाल का plot है, linear park का, अगर हम इसी के अब left side पे आजए है, linear park के, जहां पे आपको street linear park, road, linear park B, road 50 feet है जो, उसके लावा पर आगे street 6, street 7 and street 8 की cuttings मिलती है, जहां पे 12 मरला के ही plot है, और उसके बाद फिर 60 feet का road wide है, जो center में divide कर यह वाला road, इस road का नाम है, आपका sector A road 60 feet wide और यहां पे दो कनाल के plots है, याद रहे कि दो कनाल के plots है, सारे के सारे plots है, वो 60 feet road पे है, यहनि आपको 10% extra, जिन members के प्लोट है यहां पे, उनको 10% extra pay करना पड़ेगा, अब मैं आपको ring road से होते हैं, आपको ring road से होते हैं, आपक एक जासे commute करना है आपने, तो इस bridge के ऊपर से घूम के जाएंगे, तो आपको वह अरिया नजर आता है, सेकंड इस के ring road पे, जो ring road है, यानि के जो R1 road है, जो पूरे smartity के अंदर रोटेट करता है, इसकी width 180 feet है, इस पर भी एक bridge बन रहे है, अब यह जो bridge है यह आपको motorway से इसकी width बन रहे है, जो सामने देखें, जो society की new tech university की length reserved है, उसे आगे वाले पार्ट पर रहे है, इसकी width बन रहे है, जिसकी width बन रहे है, जो width बन रहे है, यह bridge बन रहे है, इससे आगे तपर दोबारा ring road continue होता है, right now जो footage आप देख रहे हैं, इस sector B के साथ जो linear ring road continue करेगी, sector B के साथ जो commercial plots हैं, plus उसके साथ जो right side residential plots हैं, दो कनाल के, कनाल के, और street number 7 पे हैं, street number 6 पे हैं, street number 3 पे हैं, यह जो plots हैं वो आप देख सकते हैं, और इस point से आगे कि दोबारा extract bridge construct होना है, जिस पे यह वाला bridge जो complete होगा, तो मेरे खाला है, उसके बाद अगले bridge की बारी आए अब इस से गर backward चलते हैं, या मैप पर reverse चलते हैं, B, फिर A, फिर सिलिकोन वैली, फिर जो overseas central हारुनी पाक को block है, अच्छा एक और चीज जो बहुत interesting है, overseas central में वो यह है, कि overseas central में जिस जगह को सबसे late ballot किया गया था, वो सबसे ज्यादा developed है जगह, यानि कि सबसे late ballot किया थ overseas central में, हारुनी पाक overseas central को, और जो बाकी J और K block है, उस block के आगे बिल्कुल आपको accurate मकमल तरीके से, 180 feet wide ring road मकमल corporate मिलता है, तो यह अच्छी बात हैं, मेंबर्स की लग कहलें, कि वो सारे जमीन plain, बिल्कुल level जमीन थी, plain जमीन थी, तो society ने priority पे जो ring road को develop करना start किया है, वो उस side से start किया था, तो इसलिए वो वाला पार्ट जो आपको नदर आएगा, वो जल्दी develop नदर आएगा, मेरा खाल में September में possession start होगा, यह back side से start करेंगे, जिसे overseas central 2 कहते हैं, यह overseas extension कहते हैं, यह Harmi Park overseas central कहले हैं, उस part से start होगा, साढ़े तीन मर्ला वाले side से, और आगे continue करते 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 वो आगे, अब इस वक जो physical footage है, वो overseas central sector A in the first week of July 2023, और right side पर जो ring road है, वो आपको physically नदर आ रहा है, जो carpet हो चुका है, अब मैं Google Earth पर आगे जाके मैं ring road की length भी measure कर दूँगा, प्लस sector A की communities हैं, वो भी explain कर दूँगा, और future में जाके sector A की advantages होंगे, वो भी explain कर दू जाए, एक बहुत बड़ा myth है, बहुत बड़ा concept है, लोग के पास कि शायद overseas central के जो sectors हैं, वो motorway से ज्यादा नस्दीक है, इंटरचेंज से, यह बिलकुल घलत concept है, motorway से सबसे ज्यादा नस्दीक जो sector बनता है, that is doctor enclave, उसके बाद फिर आगे साइड जाते हैं, तो sector K overseas east, sector A overseas east, sector B overseas east, and sector J overseas east, वो सबसे नस्दीकी sectors बनते हैं, बाकि इस तरफ आज जितना distance sector A और K का बनता है, उतना ही distance sector G और sector F का बनता है, overseas central के, यह बिलकुल घलत concept है, across में motorway आपको नजार है, overseas west और सबसार DHE के land आएगी, right now मैं Google Earth location पर आपको explain करता हूँ, बाकि मैं वीडियो में आखे जाके details explain कर दूँगा, जाकर मैं सकर में सीन पर Capital Smartity का master plan देख सेते हैं, और master plan में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली, वो इस sector के हवाले से, जिसका नाम मैं overseas central sector A, जैसके मैं linear park road 50 feet wide है, जो उस पर जो plot मिलते हैं, बारा मरला के plot है, second is, इसके साथ जो बाकी plot बनते हैं, right side पर lane number 2 पे, वो भी तुमाम के तुमाम plot जो बनते हैं, 50 feet wide है, और lane 1 पे भी plot जो road बनते है, 60 feet wide road है, 40 feet और 60 feet road है, इन पर भी सारे plot बारा मरला के रिक साथ, commercial civic center है, अगर हम बा यहां से आपको, I think, better idea हो सकेगा, मैं बलके master plan खुतम कर देता हूं, ताके आप लोगों को better understanding मिल से के side की, actually area दिखाई कैसे देता है, यह वाला सारा area यहां पर इस तरह के मिट्टी के टेले दिखाई देते थे, अगर इन general perspective में आपने समझना है, तो आपको यहां से better understanding मिल स साइड पर आती है, और आके यहां पर शिदीर depression है, यहां पर cutting नहीं दी, यह open area रखा है, यह water body के लिए रखा हुआ है, तो यह वाला area जो ठोले depressionally side पर है, specifically sector A की बात करते है, क्योंको मैंने पहले commitment की थी, members के साथ के मैं जब और से central के वीडियो बनाऊंगा, तो मैं ट्रा करते हैं, सबसे पहले आपको यह road जो मिलता है, इसकी width 350 feet wide, यह sector A की, आप कहलने के south side है, यह नीची वाली side बनती है, south side, अगर हम इसकी sector A की east side पर देखे हैं, तो यह 400 foot का bolivard है, जो sector C को भी connect करते हैं, और यह 400 foot का bolivard एक junction पर है, यहां से आप turn लेके sector A में भी आ सकते है प्लस के साथ साथ यह center से जो linear power का आपको नजार है, यहां से भी आप यहां पे access ले सकते हैं, तो multiple तरीके हैं, आप इस sector से यह direct road आती है, यहां से भी आ सकते हैं, 180 feet road से भी आ सकते हैं, 350 feet road से भी आ सकते हैं, प्लस यह linear power को लाज़ रोड है, जो आज की date में हम commute करते हैं, ह यह road जो है, यह public road है, और इस road का आप society future में क्या करती है, तो कैसे draw करती हैं, आप lines, that is up to their consent, उसको बाद में discuss करेंगे, sector A बे दवारा वापिस आते हैं, sector A की elevation, यहां से आपको idea हो गयागा, मैंने आपको road से explain कर दिया, यह 400 feet road है, यह 30 feet road है, back side पे सारा Silicon Valley का area आता है, जो society काफी, एक बड़ा commercial hub होगा, और commercial hub से ज्यादा important बात ही है, कि पाकिसान में पहली दफ़ा Silicon Valley का concept जो लाया जा रहा है, किसी बड़े group की तरफ से, यहीं पाकिसान में को multiple projects नज़र आते हैं, multiple brands नज़र आते हैं, food की chains नज़र आते हैं, outlets नज़र आते हैं, international brands नज़र आते है आप कहलें कि clothing के brand होगे, आपकी SSDs के brand होगे, आपके जूतों के brands होगे, Gucci, LV इस तरह के brands नज़र आते हैं, बट specifically पाकिस्तान में जैसे California में Silicon Valley है, और चाइना में आपकी hardware वैली है, यहां पर इतने चीज़ें assemble होती हैं, specifically Apple के iPhone होगे, MacBooks होगी है, इस तरह की चीज़ें, चाइना में assemble होती हैं, और इस लबाव जो California में होता है Silicon Valley में, वो पूरा IT के, जैसे Facebook का head office, Google का head office, Apple का head office, और different बड़ी companies जो है, जो IT related है, Snapchat सोगी होगी है, उनके head offices वहां पे हैं, इस तरह पाकिस्तान का Silicon Valley है, जो हब बनेगा, वो यह वल अरिया है, जो साइट ने काफी ज सेक्टर A की elevation कैसी है, यहां से आपको better understanding मिल सकेगी, कि सेक्टर A की elevation कैसे दिखाई देती है, यह तो पॉइंट होगा पहला, अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे, कि सेक्टर A से एडिशसन जो areas बनते हैं, वो कौन से हैं, अब सेक्टर A की चार साइट देखें, नौर साइ अब सेक्टर A की चार साइट की बनेंगे, अब सेक्टर A से अब देखें, अब सेक्टर A से अब देखें, यहां से क्लेर अंडिस्टेंड होगा, यह भी गूगल पे images उस तरह से updated नहीं है, लेकिन यह updated होगी, तो आपको idea हो जाएगा, कि right now यह वाला सारा area developed है, इसमें आपने पर साइट की footage देख लिया है, तो यह प्रापरली si 차, तो यह प्रोपर्ली र electr— अब्रीज बन रहा है, इसमें किन भी बिटिकेशन नहीं है, लेकिन चुंकि पाकिस्तान िक्त्र अंड़ गुगल ऑले है, अपने maps ब्रेज हो अप्डेय तो याँद नहीं है तो यह आपने जब actual side footage देख लिया है तो यह वाली side हो कि जहां से आपको अच्छा याद रहे sector A और motorway के दिरम्यान में यानि यह motorway है मैं पूरा map गाई कर देता हूँ यह अपको understanding नीचे तो Google पर कुछ नजर ही नहीं आ रहा यह जो part बनता है आपका इस part से लेके motorway के दिरम्यान में सिर्फ और सिर्फ education district और यह सारी plane land है अगर आप motorway से गुजरते हैं यह सारा area physically witness कर सकती है in fact अगर आप recent days में देखे हैं तो society ने एक नया step लिया है वो यह कि साथे 300 foot का यह जो road है अगर आप motorway से गुजरें तो आपको एक road साथे 300 foot का carpeting नजर आएगी यह road भी carpet हो चुका है यह साथे 300 foot का जो road है यह आगर जाकर 400 foot road से match करता है यह road भी carpet हो चुका है तो यह आपकी सबसे बड़ी निशानी है अगर आपने sector A को witness करना है अगर आप इसलामबा से लहूर जा रहे हों तो रस्ते में गाड़ी रोके आप साइट पे जहां पे चोटे सी चेक पोस्त बनी हुए है आपर आप करें एंटर्चेंग से तो start आप दो रस्ते आते हैं और पहला रस्ता देखिए तो आप का आता है जो इस पाह्तव सी लेकिए आप Dr. Enclave के ओपर से जो ring road बन रहा है अब यह बना नहीं है road तो just for explanation यह road अभी नीचे वड़ी side से शुरू है मैं वह मैं explain करता हूँ कि इस side से आप आते हैं तो sector A का जो पहला point बनता है उस point पर तक distance बनता है 3.60 km का अगर आप ring road से commute करते हैं तो in that case अगर आप 400 foot road से यहां पर commute करते हैं तो आपका distance जो बनता है वो यह वाला route इस्तमाल होगा आपका और आपका इस route पर जो distance बनता है that is 5.57 km actual जो number बनते हैं फिजिकली side पे अब जारी सी बात है जब side पे जीजें का बनेट होगे हम दोबरा इसको मेजर कर लेंगे हम तो फिलाल perception बेस जा रहे हैं और मैप की बेस पर जा रहे हैं हम एने मैप में एक-एक plot को एक-एक plot के साथ बिल्कुल टैली किया यानि कि यह अगर है आपकी street नुमर वन तो यह street नुमर वन के उपर ही है इसमें ऐसा कोई changes नहीं है क्योंकि इसको जो मारी media team उसने काफी जाद मेहनत के पास को मैं आपको paste के तो definitely इसमें मैं पूरी authenticity की साथ कहा सकता हूँ कि इस distance इतना ही मनेगा अब आज जी plots के option पे थर्ड option बनता है यहां पे plot के size के है पहला जो रिंग रोट पे है यह plot बनते है यह बनते 40 पे 45 के 40 feet front and 45 feet depth यह plot बनते 8 मरला के उसकी back side level जो plot है वो 30 by 30 के plots हैं 4 मरला के इसके लावा यहां जो plot है street number 1 से लेके street number 5 तक यह 12 मरला के plot है इनका size बनता है 40 by 68 square yards में 300 square yards और मरलों में 12 मरला और यह बनते हैं सामने opposite side पे street 6, street 7, street 8 पे यह plot भी 40 by 68 और मरलों में अगर बात करें तो 12 मरला और square yards में बात करें तो 300 गस का plot बनता है 300 square yards उसके बाद यह बनते हैं दो कनाल का 75 into 120, 75 feet front 120 feet depth यह बनते हैं 1000 गस के plot हैं और मरलों में 40 मरले का और इसकी back start पिर आगे कनाल के plot है 50 by 90 कनाल तो पुरे पकिस्तान को dimensions की याद है इसमें बड़ी rocket science नहीं है यह जो area सारा बनता है इस area में सारे कनाल के plots हैं और यह दो कनाल के plots हैं दो कनाल के plots के सामने यह minimum road जो width है that is 60 feet 50 feet और maximum 60 feet सिवाए इस road के ही इस road पर चाहां 40 feet road के साथ आते हैं कनाल के plots बाकी मैंने वीडियो के start में explain के दिया था 6 कनाल की मस्जिद mini market साढ़े 5 कनाल की 5.04 कनाल parking 17 कनाल उसके बाद junior school 5.04 कनाल higher college 6 कनाल यह already site पे इस plot में मस्जिद वाला जो plot है इस पर raft दलना शुरू हो चुकी है जो अपने वीडियो में witness भी की है तो उसका अब को better understanding हो सकती है वहाँ पे कैसी है अब जो ज़्यादा important चीज है वो मैंने शुरू में बात की थी कि society ने development reverse site से start की है यनि society ने नीचे वाले site से development start की है तो to be precise अगर मैं point बता हूँ आपको तो इदर एक कमरा बनावा चोटा सा चाहाँ पे road start होता है let me check on the google location yes यह जो आपको room नजर आ रहा है अगर आपने previous videos follow की हुई है capital smarty की तो मैंने इस एरिया की जो videos कुछ बनाई थी इस एरिया की development की तो इस room के पास यहां पे guards बैठे होते है अच्छा इस से आगे जो land है for example यह वाला जो area बनता है इस site पे यह जो specifically किनाल के plots हैं litigated land है, cultural village इसे गाउं है और से आगे overseas central में कुछ यहां area बनाई यह master plan है जो इस में overseas central का मैं दूसरा map देखता हूं कर मुझे मिल जाते हैं साथ तो मैं उसको भी साथ paste कर दूँगा ताकि members को दरा clear and standing मिल सके कि overseas central के बाकी जो areas बनते हैं वो किस हद तक developed हैं yes, army park overseas central area मुझे मिल गया let me get the map, yes अच्छा, यह यह army park overseas central का जो map आप देख रहे हैं okay, one second just, मैं map कदरा details से paste कर लो अब यह जो overseas central का map है इसके सामने जो road नजर आ रहा है आपको यह सारा road developed है और मकमल बिलकुर ready है sector K मकमल तरी बन developed है sector L मैंचे आपको अगर possible उसकी land भी आपको दिखा रहता हूं ताकि आपको जरा easy understanding मिल सके यह सारा area जो developed है यह 3.5 मरला sector K का sector L का भी area यह जो green part नजर आ रहा है यह भी brown हो चुका है, मकमल developed है ready है sector J and sector H यह वह जो area आपको नजर आ रहे हैं सारों के नीचे जो land है कोई part भी litigated नहीं है किसी ऐसे part में भी ऐसा area नहीं है जहां पर land की थोड़ी सीब litigation हो even though 1% litigation भी तो अगर आपकी inventory यहां पर मुझूद है तो definitely try करें उन plots को long term के लिए hold करें आपको maximum benefit जोगा पास करेंगे अगर मैं ring road की length में यह करूं कि ring road किस पार्ट से किस पार्ट तक complete हो चुकी है तो यह आपका ring road का starting point है इसमें आपको मैं central के map जो central 1 है वह अला map यह वह अला आपका central 1 का map यह central 1 का map हो गया central 2 का map मैं इसे master plan भी highlight कर दूँ जरा ताकि आपको easy understanding मिल सके कौन सा पार्ट किस तरह से बनता है चले हम start करते हैं सिर्फ और सिर्फ इससे army park overseas central से कि road किस point तक carpet हो चुका और कितना carpet हो चुका बलकि master plan भी करते है ताकि तमाम मैं बस बदा easy ओके यहां से start करें इस point से अब यह जो इरिया बनता है 3.11 km का यह road मुकमल net carpet है इसमें ऐसा कोई एक पार्ट भी नहीं है not even a single piece के जिस पे जरा सी भी litigation मजूद है जरा सा भी risk को और members को जो members की यहां पे already capital smart के अंदर काफी specifically overseas central के अंदर जिनकी investments है definitely कोई आइडिया मिल सके यहां पे कोई ऐसा area नहीं है जो हल्का सा बिलिटिकेटेट हो यहां कुछ green part नजर आ रहा है यह मुकमल land के लिए है इसमें कोई दो राय नहीं है कि land मुकमल developed है और ring road का जो मैंने part line mark की है इस पार्ट तक ring road भी मुकमल carpeted है इसमें किसी पार्ट में specifically separate video बना दूँगा ring road के लिए ring road overseas central के लिए कि वह बाट कितना development लेकिन यह सारा area मुकमल clear है तो यह overall मैं try के master plan की मदद से तुमाम चीज़ों को detail से explain कर सकूँ कि जिन members की भी investment है overseas central में मैंने यह भी यह series start की है यह sector A से start होगी और doctor and cleave तक जाएगी और बाकी बाद में second series जो बनाऊंगा उसमें इंशनला मैं try करूंगा कि जो central 2 है यह आपका overseas central 1 है यह वला area इस series में आपको यह linear park के साथ-साथ-साथ-स ब्लॉक है पहले sector A फिर residential apartment building sector B, sector C, sector E, sector D, sector F and doctor and cleave और वापसी पे यहां पे sector G इस part की पहले आपको मैं इस series में दिखाऊंगा सारी वीडियो और इसके बाद पर अगले second part में हम जो इसमें नीचे वाला side बनती है हारमी पाक overseas central की जिसमें आपका sector K आता है जिसमें sector J है sector H है H, J, K, L यह जो sector है प्लस यहां पे M sector है इन sectors की तमाम मैं आपको area footage हो की explain कर दूँँगा again for the record यह वाले part के लावा जहां आपको yellow boxes नज़र आ रहे है वन किनाल के plots 5190 के जो sector M में आते हैं तमाम जितना area बनता है इसमें आपका तमाम area बिल्को cleared है और असे आगे जहें silicon value का area बिल्को cleared है और आगे sector A आपने fitness कर लिया है तमाम area मकमल brown हो चुका है in fact street का जो layout plan है वो भी draw हो चुका है तो future में जाकर जब यह area मकमल developed होगा मजीद Google Earth पे images update होगी तो I'll try to explain each and everything in really detail अगें back to real time footage इस वक्त दुबारा अपने screen पे वही capital smart अच्छल साइट जरेंग डोड से लेके motorway के दमयान में देख सकते हैं इसमें में ट्राइग है कि जितनी चीज़ें एक्स्पेंट कर सकें मैप की मदद से मैं एक्स्पेंट करूँ ताके मेंबर को अपनी इंवेस्टमेंट पे प्रॉपर फॉल अप मिल सके as first week of July 2023 So this was it from today अगर आपको Capital Smart City या Lahore Smart City में बुकिंग के वाले से कुछ मालूमाद चाहिए हो तो देखर नबर रापता करें इसके साथ साथ नमारी website विजिट करना मत भोलें www.makansolutions.com अगर आपको ये वीडियो चे लगे तो प्रीज जू लाइक, कमेंट & शेर और चैनल को सब्ट्राइब करना मत भोलें इस्वान ची में को दीजिए जाज़त अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिस